जय हिंद साथियों, आज का हम लोग का टॉपिक है नंबर सिस्टम का क्रमागत संख्याओं का vargo तथा घनों का योग। जैसे यहाँ पर देख रहे हैं घन का दिया है कि एक के पावर घन, दो के पावर घन, तीन के पावर घन। तो उसी प्रकार यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन, ट्रिकी क्वेश्चन को लिया गया है और हम दावा कर सकते हैं कि इस प्रकार आपने कभी हल नहीं किया होगा। इस ट्रिकी सवाल को ट्रिक के द्वारा ही हम लोग हल करेंगे, ना कोई फॉर्मूला लाइन, ना कोई बेस, बिना कोई फॉर्मूले के इसको हम लोग हल करेंगे और एक ट्रिक के द्वारा इसको हल करेंगे। बस एक लाइन में इस क्वेश्चन को हल करने वाले हैं। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन को हल करते हैं। देखिए आगे क्या दिया है यहाँ पर कि एक की पावर घन, दो के पावर घन, तीन के पावर घन, इतना दे दिया है और इन और लास्ट में दिया है दस की पावर घन को। अब एक के पावर घन और से लेकर दस की पावर घन तक की सभी संख्याओं को घन करके जोड़ दिया है, तो कितना इसका आंसर आ रहा है तीन हज़ार पच्चीस। ठीक है, ये तो अब पूछ रहा है, ठीक है, अब इसका मान बता दीजिए। ऊपर तो मान दे दिया है और आपका चार ऑप्शन आपके नीचे दिया गया है, चार ऑप्शन, और ये क्वेश्चन आपका एसएससी ग्रेजुएशन लेवल का क्वेश्चन है, दो हज़ार दो का है। चलिए तो हम सबसे पहले क्या करते हैं कि इसको सुविधा की दृष्टि से हम यहाँ पर लिख लेते हैं। जो पूछा है उसको हम यहाँ पर लिख लिया है कि टू के पावर घन प्लस फोर के पावर घन प्लस सिक्स के पावर घन plus dash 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 plus बीस की पावर घन। बस ये तो हमारा क्वेश्चन अभी तक हमने लिखा है। बस इसको आगे अब हल करते हैं। देखिए कैसे, यहाँ पर आपको कुछ दिमाग लगाना है कि दो के पावर घन, चार के पावर घन, यहाँ पर घन को हटा दीजिए, सिर्फ दो चार छः और यहाँ पर बीस को मानिए। तो यहाँ पर देखिए क्या होता है कि दो जब मान लेंगे चार और छः, तो इसमें कुछ कॉमन है, तो हम तो देख रहे हैं कॉमन तो है, क्या है, तो इसमें दो कॉमन है, दो कॉमन है ना। यहाँ पर देखिए दो कॉमन, यहाँ भी दो, दो तीन, दो दुना के चार, दो तीन छः, वैसे यहाँ पर दो पा, यहाँ पर दो दहा में बीस हो जाएगा। ठीक है, तो हम क्या करते हैं कि ठीक है दो जब कॉमन है तो टू के पावर थ्री को हम लोग बाहर लिख लेते हैं। चलिए इसी प्रकार मतलब टू के पावर थ्री को हम लोग क्या किए कि बाहर लिख लिए, यहाँ पर बाहर लिख लिए, तो बचा क्या, वन के पावर थ्री, टू के पावर थ्री, थ्री के पावर थ्री, मतलब दो एकम दो, टू के पावर थ्री, दो दूना के चार, चार के पावर थ्री, दो तीन छः, छः के पावर थ्री, ये तो हो गया। उसी प्रकार लास्ट में आइए तो दस दूना के बीस और बीस की पावर थ्री, ये तो हो गया। अब हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर एक की पावर घन, दो के पावर घन प्लस तीन के पावर घन प्लस डैश डैश दस के पावर घन का मान कितना दे दिया है, इसका तो मान पहले से दे दिया तीन हज़ार पच्चीस। तो क्या करेंगे हम लोग इसका मान तीन हज़ार पच्चीस रख देते हैं। कैसे, तो यहाँ पर यहाँ से लेके यहाँ तक का पूरे का मान कितना दिया है तीन हज़ार पच्चीस, तो नीचे हम लोग लिखते हैं। अब देखिए दो के पावर घन का मान कितना हो जाएगा, तो आठ होगा, टू के पावर घन का मान आठ होगा। अब तीन हज़ार जो पच्चीस लिखा है ये तो यहाँ से एक के पावर घन से लेकर दस के पावर घन का तो मान है। अब इसमें गुणा कर दीजिए, सेम आंसर आ गया। बस मतलब एक लाइन में इसको हम लोग हल कर लिए। क्या आंसर है, तो आपका आंसर है चौबीस दो सौ, यानी चौबीस हज़ार दो सौ इसका आंसर है। ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? तो ऑप्शन नंबर सी होगा। चलिए, तो इस क्वेश्चन को यहाँ पर हम आपको ये समझने के लिए लिखे थे, इसको लिखना हमको आवश्यक नहीं था, तो इस क्वेश्चन को हम लोग एक लाइन में हल कर दिए, ठीक है। इसी प्रकार का बहुत ट्रिकी क्वेश्चन आगे भी दिया गया है और सिर्फ ट्रिक के द्वारा हम लोग हल करेंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले आपको हम यही रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि जो हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक बटन दबा दीजिएगा, क्योंकि इस प्रकार क्वेश्चन आपको शायद ही देखे होंगे हल ऐसे हल करते हुए। तो इस क्वेश्चन के लिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपना विचार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। चलिए तो आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे।
सब्सक्राइब कीजिए MATHGUROO10 channel को और बेल आइकन को भी दबाएं, नोटिफिकेशन पाएं सबसे पहले।
चलिए दूसरा क्वेश्चन आपके सामने दिया है और दूसरा क्वेश्चन देखते हैं हम लोग कि दूसरा क्वेश्चन कैसे हल होगा। यहाँ पर देखिए क्या दिया है कि एक से एल तक, मतलब समझने वाली बात है, समझने वाली ये बात है कि हमको एक से एल तक, मतलब एक यहाँ पे है, एक से एल तक, एल मतलब लास्ट संख्या, लास्ट संख्या, तो एक से एल तक लगातार संख्याओं के घनों का योग है। लगातार मतलब क्रमागत संख्याओं के घनों का योग करना है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू है और क्वेश्चन नंबर टू क्या है कि दिया है कि एक के पावर घन, टू के पावर घन, प्लस थ्री के पावर घन, प्लस फोर के पावर घन, प्लस डैश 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 दस के पावर घन का योग ज्ञात कीजिए। ये तो हम लोग का क्वेश्चन हुआ। अब इस क्वेश्चन को सिर्फ पाँच सेकंड में आप हल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर समझाने में थोड़ा वक्त लगेगा, तो ध्यान से देखिएगा और वीडियो को एंड तक देखिएगा, तभी सभी जो क्वेश्चन है ना, हर क्वेश्चन का लेवल अलग-अलग है और सभी क्वेश्चन को ट्रिक के द्वारा हल किया गया है और सभी क्वेश्चन में ट्रिक ही है और सभी क्वेश्चन को प्रीवियस ईयर जो एग्जाम के सेट से ही लिया गया है। ये देख सकते हैं कि एसएससी डेटा एंट्री ऑपरेटर दो हज़ार नौ से है, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं कि चलिए इसको हल करते हैं। इस यहाँ पर एक नोट करिएगा, एक आपको ध्यान देना है कि ट्रिक कब अप्लाई कर देना हमको, कि कोई भी संख्या जब एक से स्टार्ट हो क्रमागत हो, जब कोई भी संख्या एक से स्टार्ट हो और क्रमागत हो, ठीक है, और क्रमागत हो, अब जहाँ तक लिखे लास्ट संख्या हमारा एल क्या हो जाएगा, यहाँ पर एल हमारा हो जाएगा लास्ट वाली संख्या, ठीक है। तो ये तो समझ में आ रहा। इसी प्रकार इस ट्रिक को अप्लाई कर देना है। बस करना क्या है कि लास्ट वाला संख्या देखिए, तो लास्ट वाला संख्या क्या है, दस है, तो हम यहाँ पर दस को लिख देते हैं। लास्ट वाली संख्या दस है, दस को लिख देते हैं। आप गुणा करिए, अब गुणा किससे करना है, तो जो लास्ट वाली संख्या रहेगी उससे एक बढ़ा दीजिए, मतलब उसमें एक जोड़ दीजिए, तो क्या हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। मतलब ये दस ये ग्यारह, और दोनों को कर दीजिए दो से भाग। ये आपका बस क्या करना है आगे, जब दो से भाग कर दीजिए तो किस प्रकार करना है, यहाँ पर देखिएगा कि दस गुणे ग्यारह बट्टा में दो, बस हो गया। अब क्या करिए कि जब दस गुणे ग्यारह, दस कहाँ से आया, तो ये लास्ट वाली संख्या है, और लास्ट वाली संख्या में एक जोड़ देंगे तो ये ग्यारह हो जाता है, बस बट्टा में दो, और पूरे का होल वर्ग कर दीजिए, कर दिया हम। अब यहाँ से इसको जब हल करेंगे, दो से कटाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये पाँच बार में तो कट जाएगा ना, पाँच बार में कट गया। आगे जब इसको हम लोग हल करेंगे तो ग्यारह पाँच पचपन का क्या हो जाएगा, ग्यारह पाँच पचपन का वर्ग, ग्यारह पाँच पचपन का वर्ग। तो देखिए कैसे, तो पचपन का वर्ग क्या होगा, तीन हज़ार पच्चीस। बस इसका आंसर आ गया, यही आंसर है इसका कि पचपन का वर्ग तीन हज़ार पच्चीस। चलिए अब देखिए आंसर क्या है इसका, कि आंसर नंबर ए वाला इसका राइट आंसर होगा। आंसर ए इसका क्या होगा, राइट आंसर। आंसर क्या होगा, तीन हज़ार पच्चीस। तो राइट आंसर कौन सा होगा, ए वाला। ओके, चलिए बिना देर किए हुए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला क्वेश्चन हमारा कैसा है। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन पे देखिए यहाँ पर, और यहाँ पर देख लीजिएगा जो हम लोग ट्रिक अप्लाई किए हैं, आप इसको नोट भी कर सकते हैं, ठीक है। ट्रिक हम लोग का यही है क्या कि लास्ट वाली संख्या, ठीक है, लास्ट वाली संख्या गुणा किए और लास्ट वाली संख्या में एक जोड़ दीजिए और दो से भाग करिए, पूरे का वर्ग कर दीजिए, आंसर आ गया। कितना आसान है, ठीक है ना, यही ट्रिक है और आप चाहें तो इस ट्रिक को नोट कर सकते हैं। चलिए ठीक है, आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब इसको हल करते हैं, सिंपल वैसे ही हल करना है क्या, पंद्रह, तो यहाँ पर लिखिए पंद्रह लास्ट वाली संख्या है ना। इस ट्रिक को आप याद रखिएगा, क्या होगा कि जब कोई क्रमागत संख्या एक से स्टार्ट हो और लास्ट में जहाँ तक हो, उससे मतलब नहीं है हमको, एक से स्टार्ट हो और क्रमागत हो, क्रम से आने वाली हो, एक दो तीन चार है ना, तो क्रमागत, यहाँ पर क्रमागत संख्याओं के वर्गों और घनों का योग हो रहा है। तो पंद्रह यहाँ पर हो गया, पंद्रह गुणे क्या, पंद्रह गुणे यहाँ पर एल प्लस वन, तो पंद्रह में एक जोड़िए तो क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, और सोलह में दो से भाग कर दीजिए, ये आपका, और पूरे को क्या कर देना है कि वर्ग कर देना है, तो पूरे को क्या करिए आप, वर्ग कर दीजिए। अब जब हल करेंगे तो यही आंसर होगा। कैसे, तो देखिए यहाँ पर पंद्रह गुणे सोलह यानी एल का मान पंद्रह और एल प्लस वन का मान पंद्रह एक सोलह हो गया। अब क्या करिए कि अब जब भाग कर लिए पूरे को वर्ग कर दीजिए, पूरे को वर्ग कर दिए, यहाँ पर जब कटाएंगे तो क्या होगा, दो आठे सोलह कट गया आराम से, तो पंद्रह आठे एक सौ बीस। अब एक सौ बीस का वर्ग हमको करना है, है ना। एक सौ बीस कैसे आया, यहाँ पर तो समझ में आ रहा होगा आप लोगों को, है ना, कि पंद्रह आठ है, पंद्रह गुणा आठ में करिए एक सौ बीस हो गया। अब जब एक सौ बीस हो गया, आगे जब हम लोग हल करेंगे तो एक सौ बीस का वर्ग क्या होगा, तो एक सौ बीस का वर्ग होगा चौदह हज़ार चार सौ। अब चौदह हज़ार चार सौ इसका आंसर कौन सा होगा, आखिर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा, आगे चल के देखते हैं इसका आंसर क्या होगा, तो इसका आंसर होगा चौदह हज़ार चार सौ यानी ए वाला। क्लियर है, तो इसका आंसर क्या होगा, चौदह हज़ार चार सौ। आशा करता हूँ ये भी आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो बस हम लोग क्या कर सकते हैं कि एक लाइन में इसको हल कर सकते हैं। ओके, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि सभी क्वेश्चन आपके लिए नॉलेजेबल होगा। अभी तो ये घन वाला चल रहा है, आगे आएगा वर्गों वाला, है ना, कि क्रमागत वर्गों, क्रमागत संख्याओं के वर्गों का योग। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब देखते हैं कि कैसा क्वेश्चन आगे है। आगे बढ़ चलिए अगला हम लोग का चौथा क्वेश्चन है, और चौथा क्वेश्चन क्या है देखिएगा। चौथा क्वेश्चन बोल रहा है कि n से l तक लगातार संख्याओं के घनों का योग। अब n से l तक क्या, n बराबर कुछ भी हो सकता है। आप लोग यहाँ पर हम क्या करेंगे, n मतलब कि एक से बड़ा, एक से बड़ा दो तीन चार कुछ भी हो, है ना, तो n से l तक। अब ये टाइप चेंज हुआ है यहाँ पर, और हल आपको सेम ही करना है, जैसे आप घनों का योग किया है ना अगले प्रश्न का, सेम ही आपको हल करना है, बस एक मेथड अप्लाई करना है, बस उसको देखिएगा। क्या यहाँ पर देखिएगा, पाँच के घन है, छः का घन, सात का घन, दस के पावर घन का योग ज्ञात करना आपको। तो यहाँ पर क्या है कि पाँच से लेकर दस तक है ना, बाकी एक से लेकर चार तक को ज्ञात करना नहीं हमको, है ना। एक से लेकर एक से लेकर चार तक की संख्याओं के घनों का योग तो ज्ञात करना नहीं हमको, ओके। ज्ञात क्या करना है कि पाँच से लेकर दस तक। चलिए ठीक है, अब इसको हम लोग हल कर देते हैं कैसे। तो यहाँ पर देखिएगा, पहले हम क्या करते हैं कि आप लोग ये सोच रहे होंगे कि एक से लेकर दस तक होता घनों का योग तो हम लोग ज्ञात कर लेते, क्योंकि लास्ट वाली संख्या का गुणा एक बढ़ाकर इससे करते, मतलब दस गुणे ग्यारह बट्टा में दो, पूरे का वर्ग कर देते, आंसर हो जाता। लेकिन यहाँ पर देखिए वैसे ही करना आपको, एक के पावर घन, दो के पावर घन, थ्री के पावर घन, फोर के पावर घन, प्लस टेन के पावर घन, यानी आपको उसी तरह हल करना है। सेम हमने लिख दिया और घटा दीजिए, क्योंकि हमको तो पाँच से दस तक के ज्ञात करना है ना, तो एक से चार तक की संख्याओं को इसमें घटा देंगे, क्योंकि हमने एक से दस तक को लिख दिया है, ठीक है ना, और लिखना ही पड़ेगा इसमें। तो ये तो हो गया। अब क्या करते हैं कि देखिए यहाँ पर दस के पावर दस गुणे ग्यारह, क्यों आपको ये बताया जा चुका है कि लास्ट वाली संख्या में एक जोड़िए, है ना, लास्ट वाली संख्या गुणे उसमें एक जोड़िए बट्टा में दो। उसी प्रकार लास्ट वाली संख्या चार है तो चार गुणे पाँच, क्योंकि चार में एक जोड़िए पाँच बट्टा में दो, सेम। अब इस दोनों तरफ दोनों को वर्ग कर दीजिए, मतलब इसको भी वर्ग करिए और इसको भी वर्ग करिए, दोनों तरफ वर्ग हो गया। बस अब इसको हल कर देंगे तो इसका आंसर आ जाएगा। करना क्या, एक लाइन में सिर्फ हल हो गया, दो पाँचे दस, ये पाँच हो जाएगा, ये क्या होगा, दो दूना के चार, ये हो गया हल आपका, है ना। तो ग्यारह पाँचे पचपन होगा, कैसे, यहाँ पे देखिएगा ग्यारह पाँचे, ये वाला ग्यारह पाँचे पचपन, ये चार पाँच दूना के दस, तो दोनों तरफ तो वर्ग ही है ना, दोनों का वर्ग कर दीजिए। जब पचपन का वर्ग करेंगे तो कितना आएगा, तीन हज़ार पच्चीस, और दस का वर्ग करेंगे तो क्या आ जाएगा, सौ, घटा दीजिए क्या होगा, उनतीस सौ पच्चीस आपका आंसर हो जाएगा। उनतीस सौ पच्चीस देखिए ऑप्शन में कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर बी में आपका क्या है कि उनतीस सौ पच्चीस आंसर राइट होगा। कौन सा होगा, तो ऑप्शन नंबर बी होगा। क्लियर है। चलिए अगर आप लोग हल करना जान जाएंगे ना तो इसको सिर्फ एक लाइन में हल करेंगे, वो भी पाँच सेकंड के अंदर। वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और वीडियो में अगला प्रश्न जो है ना, अगले प्रश्न को देखते हैं, वो कौन सा प्रश्न है। ये भी देखिए सभी प्रश्न जो है ना ये एसएससी ग्रेजुएशन लेवल का है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला प्रश्न कौन सा है। तो यहाँ पर देखिएगा कि एक से एल तक लगातार संख्याओं के vargo ka yog, है ना। अब यहाँ पर vargo ka yog था, vargo ka yog आ गया, उसमें क्या था, घनों का योग था, है ना। अब आगे क्या था, घनों का योग। अब देखिए एक से एल तक, मतलब अगर एक से अंतिम संख्याओं तक आपको vargo ka yog करने के लिए दे दिया जाए तब तो ठीक है। इसको कैसे हल करेंगे, ये भी आपका एक लाइन में कैसे हल करेंगे देखते हैं, बहुत आसान है ये। ये क्या कि लास्ट वाला संख्या, इसमें भी आपको लास्ट वाली संख्या देखना है। लास्ट वाली संख्या इसमें क्या है, अस्सी है, कुछ नहीं करना। अस्सी में भी अस्सी का गुणा करिए कैसे, तो देखते हैं, देखिए कैसे, तो अस्सी का गुणा करिए, एक जोड़कर इक्यासी हो गया, ठीक है ना। अस्सी का अस्सी में एक जोड़िए इक्यासी हो गया। अब ये दोनों को जोड़ दीजिए, क्या हो जाएगा, मतलब अस्सी और इक्यासी को जोड़िए क्या हो जाएगा, एक सौ इकसठ। समझ में आ रहा। लास्ट वाली संख्या को लिखिए अस्सी, अस्सी में एक जोड़ना पड़ेगा आपको, इक्यासी हो गया। अब दोनों संख्याओं को आगे जोड़कर गुणा करिए, मतलब गुणे में आगे दोनों को संख्याओं का जोड़ छः से भाग करिए। क्लियर है, इतना तो आपको समझ में आ रहा। बाकी आगे सब कैलकुलेशन करना, कैलकुलेशन आपको करना होगा। अब कैलकुलेशन आप कितना फास्ट करते हैं ये आप पर निर्भर करता है, है ना। बाकी ये तो आपका एक लाइन में लग गया ना, ये प्रश्न तो आपका एक लाइन में लग गया ना। अगर इस प्रकार का अगर प्रश्न दे आपको कि एक स्क्वायर, एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर प्लस डैश डैश अस्सी का स्क्वायर, अब अस्सी हो यहाँ पे नब्बे हो, सत्तर हो, पचास हो, उससे मतलब हमको नहीं है। पचास होता तो अस्सी की जगह पे पचास लिखते हैं हम, अब पचास एक इक्यावन यहाँ पे हो जाता है, लेकिन ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे अस्सी है तो हमको अस्सी लिखना पड़ेगा, एक जोड़ी इक्यासी हो जाएगा। अब इन दोनों को दोनों को जोड़िए और अगला गुणा में लिख दीजिए, है ना। अस्सी और इक्यासी को जोड़िए, गुणा करके आगे में लिखिए एक सौ इकसठ, ठीक है ना। दोनों को जोड़ दिए, बाटा में छः भाग कर दीजिए, ये आपका आंसर हो जाएगा। ये अब हमने कैसे किया, इसका भी ट्रिक आपको दिखा रहे हैं हम कि ये इसका ट्रिक है ना, ट्रिक कहिए आप फॉर्मूला कहिए, है ना, इसका भी ट्रिक आपको एक्सप्लेन हम करके दिखा रहे हैं, है ना। तो क्या हो जाएगा कि यहाँ से जब कटाएंगे आप तो दो तीन का होगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बाकी सब तो कटा लेंगे आप ना, चालीस हो जाएगा, तो चालीस हो गया। तीन से कटाइए, तीन से ये क्या कटेगा कि ये सत्ताईस बार में दो एकम आपका दो तीन छः और सत्ताईस बार में ये कट जाएगा, तो चालीस गुणे सत्ताईस गुणे एक सौ इकसठ आपका सत्रह तीन अस्सी आंसर होगा। आंसर कौन सा होगा, सत्रह तीन अस्सी, सी वाला आंसर राइट होगा। क्लियर है, ओके। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं कि ये इसका एक्सप्लेन देखते हैं कैसे हमने किया है। अब इस ट्रिक को याद रखिएगा, ट्रिक ये आपका यही है क्या कि एल लास्ट वाली संख्या एल प्लस वन, लास्ट वाली संख्या में एक जोड़िए टू एल प्लस वन, इसको आप नोट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आप लोग को याद रहे। चलिए ठीक है, है ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या है कि टू एल प्लस वन क्या कि दो गुणा करिए इसमें, है ना, दो गुणा करिए प्लस वन, यहाँ पर दो गुणा करिए प्लस वन हो जाएगा, नहीं तो क्या एल और ये पहली संख्या और दूसरी संख्या गुणा जोड़ दीजिए जो गुणा किया गया है और आगे गुणा में लिख दीजिए। क्लियर है। या टू एल प्लस वन कर सकते हैं, तो टू एल क्या आठ दूना के सोलह, एक सौ साठ, एक जोड़ी एक सौ इकसठ, छः से भाग, ठीक है। इस प्रकार आपका ये बनेगा।
है ना। जब हल करेंगे तो इस प्रकार आपका अस्सी, अस्सी प्लस वन को अगले क्वेश्चन में टू गुणे अस्सी प्लस वन बट्टा में छः, यही बनेगा आपका। चलिए आशा करते हैं ये भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। एग्जाम में अगर आए तो आप ऐसे हल करिएगा इस प्रकार, है ना। आप ठीक है, अगर इसको याद रखेंगे तो सिंपल आप एक लाइन में हल करिए, आंसर बताइए। ओके, आंसर आपका सी। ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला टाइप देखते हैं क्या है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन सेम है आपका, लेकिन वहाँ पे अस्सी तो यहाँ पे क्या है पच्चीस है, उससे छोटा है, बाकी सब सेम है। करना क्या है, पच्चीस गुणे छब्बीस लिखिए और पच्चीस छब्बीस को जोड़ दीजिए। कैसे, तो इस प्रकार पच्चीस गुणे छब्बीस, पच्चीस गुणे छब्बीस, क्योंकि लास्ट वाली संख्या है, लास्ट वाली संख्या, लास्ट वाली संख्या में वन जोड़िए, एल प्लस वन जोड़िए, लास्ट वाली संख्या और दूसरी संख्या को भी जोड़ दीजिए, क्या है कि एल प्लस वन को जोड़ दीजिए, ये आपका, और छः से भाग करिए, आंसर वही होगा। ठीक है, तो एक लाइन में सिर्फ हम लोग इसको हल करेंगे, बाकी इसका आंसर आप देख सकते हैं क्या है, पचपन पच्चीस। कौन सा आंसर होगा, पचपन पच्चीस, ऑप्शन नंबर सी होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा। क्लियर है। इसमें क्या करना है कि लास्ट वाली संख्या को लिखिए पच्चीस, और पच्चीस को क्या करिए कि पच्चीस प्लस वन, यानी लास्ट वाली जो संख्या है उसमें एक जोड़िए। अब इन दोनों संख्या पच्चीस और छब्बीस को जोड़ देंगे तो क्या होगा, इक्यावन होगा ना। इन दोनों संख्याओं को जोड़कर आगे गुणा में लिख दीजिए, बट्टा में छः से भाग करना है, हल कर दीजिए, वही आपका आंसर होगा। एक्सप्लेन देखते हैं कि आखिर एक्सप्लेन सेम करते हैं, आपको ट्रिक की सुविधा से यहाँ पे देखिएगा, ट्रिक की सहायता से हमने आपको फॉर्मूले की सहायता से या ट्रिक की सहायता से हमने इसको एक्सप्लेन किया है। वही है कि एल गुणे एल प्लस वन कोष्ठ बंद गुणे टू एल प्लस वन बट्टा में सिक्स, ठीक है ना। बार बार बताने का मकसद यही है कि आपको याद रहे, एग्जाम में आप गलत ना करें। ओके, चलिए तो इसको भी हल करेंगे तो पच्चीस गुणे पच्चीस प्लस वन क्या हो जाएगा, छब्बीस हो जाएगा, जो छब्बीस हमने यहाँ पर लिखा है। और पच्चीस दूनी पचास एक इक्यावन, जो हमने यहाँ पर इक्यावन को लिखा है ये इक्यावन हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। और जब हल करेंगे ये तो बाकी आपको कैलकुलेशन करना है, कैलकुलेशन आप पे निर्भर करता है कि आप कैसे करते हैं। ओके, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं कि अगला प्रश्न क्या है। अगला है कि एन से लेकर एल तक सेम वही है जो घनों में था, एन से लेकर एल तक संख्याओं के vargo ka yog इसमें है, उसमें क्या था, घनों का योग था, ठीक है ना। ये आरआरबी भोपाल आपका दो हज़ार एक का क्वेश्चन है आपका, ठीक है। तो इसको देखिए कैसे हल करते हैं हम लोग, सिंपल इसका भी वही है, इसका भी फॉर्मूला वही है, लेकिन एक बात ध्यान दीजिएगा, आप लोग कहेंगे कि नौ लिखा है, सोलह लिखा है, पच्चीस लिखा है, छत्तीस लिखा है, ये कैसे हल होगा? सेम आपका डिफरेंट भी नहीं है। यहाँ पर देखिए डिफरेंट सेम नहीं दिख रहा है कि नौ सात सोलह और सोलह यहाँ पर डिफरेंट तो सेम है नहीं इसका, है ना, पाँच चार नौ इसमें डिफरेंट है। अब इसको देखिए क्या करेंगे, एक मेथड अप्लाई करते हैं, एक छोटा सा मेथड अप्लाई करेंगे, आप ध्यान से देखिएगा। आगे देखिए इसको नौ है ना, नौ को हम लोग क्या लिख सकते हैं, आप ध्यान दीजिएगा, वर्ग लिख सकते हैं। vargo में क्या लिखेंगे, तीन का वर्ग लिख सकते हैं ना, तीन का वर्ग होगा ना, बस समझ में आ गया आप लोगों को। देखिए बस हम यहाँ पे दिखा दे रहे हैं, तीन का वर्ग क्या होगा, नौ का, सोलह का वर्ग चार का वर्ग, सोलह का मतलब चार का वर्ग सोलह होगा, पच्चीस को क्या लिखेंगे, पाँच का वर्ग, छत्तीस को छः का वर्ग लिख दिए, क्लियर है। उसी प्रकार सौ को दस का वर्ग लिख दिए, क्लियर है ये तो, ये तो बन गया अब। लेकिन क्या है कि एक से स्टार्ट है नहीं आपका। जैसे हम लोग घनों को हल किए थे ना कि एक से लेकर दस तक का वर्ग लिख देंगे, यहाँ पर भी सेम वैसे ही। कैसे, देखिए यहाँ पर एक से लेकर दस तक को लिख दिया हमने, एक से लेकर एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, चार का, पाँच का, छः का वर्ग प्लस दस का वर्ग, ठीक है। उसी प्रकार माइनस अब करना पड़ेगा हमको, क्यों कि पूछा है तीन से लेकर दस तक, एक दो को नहीं पूछा है, तो एक का वर्ग प्लस दो का वर्ग इसमें माइनस कर देंगे, बस हल हो गया। यहाँ पर देखिए सेम क्या करना है कि दस गुणे ग्यारह और दस ग्यारह को जोड़ दीजिए, कैसे, तो इस प्रकार, है ना। यहाँ पर आपको इसको ध्यान देना है, बाकी कैलकुलेशन आप कर सकते हैं। दस गुणे ग्यारह क्या, दस लास्ट वाली संख्या है, बस उसमें एक जोड़िए ग्यारह और इन दोनों को हम लोग जोड़ देते हैं तो अगली संख्या प्राप्त हो जाती है हमारा, गुणा में लिख देते हैं और छः से भाग कर देते हैं, ठीक है ना। वर्गों रहेगा, वर्ग रहेगा, वर्गों की संख्या में क्या करना है, छः से भाग करना आपको, घनों की संख्या में दो से भाग करना, और इसमें वर्ग भी करना था दो से भाग करके, ठीक है ना। चलिए अब तो ये क्लियर हो गया आप लोगों को, बाकी ये सब ठीक है, दस गुणे ग्यारह गुणे इक्कीस, बाकी इसको कटाएंगे तो आप कटा भी सकते हैं, या हम दिखा सकते हैं कटा के आपको कि दो से कटाइए इसको, दो पाँच छः दस। कैलकुलेशन आप कितना फास्ट करते हैं आप पे निर्भर करता है, एग्जाम में कैलकुलेशन आप कितना फास्ट करते हैं, ठीक है ना। तो सत्य लिखे इक्कीस, पाँच गुणे सात गुणे ग्यारह, पाँच गुणे सात ग्यारह गुणे सात, मतलब पाँच गुणे ग्यारह गुणे सात हो गया। इसको कटाइए तो दो तिहाई छः, ये तो पूरा छः कट गया, बच्चा क्या पाँच। अब इसको जब हम लोग हल करेंगे ना तो यहाँ पर अगर पाँच ग्यारह सात गुणा करिए तीन सौ पचासी होगा, पाँच घटा दीजिए तीन सौ अस्सी होगा। इसका राइट आंसर देख लीजिए आप किस ऑप्शन में दिया है, तो तीन सौ अस्सी किस में दिया है, तो तीन सौ अस्सी ऑप्शन नंबर ए होगा इसका right answer, option number A तीन सौ अस्सी। चलिए ये आरआरबी भोपाल को भी हम लोग क्या कर दिए, धुआं धुआं खत्म। ओके आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलिए आशा करता हूँ ये भी समझ में आया होगा, ना समझ में आए तो वीडियो को दोबारा देखिए, क्योंकि एक बार में ना समझ में आए दोबारा देखिए आप, समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। ओके अगला हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या हम लोग का। तो अगला क्वेश्चन देखिएगा कि अगला क्वेश्चन सेम है लेकिन यहाँ पर ग्यारह दे दिया, मतलब क्या, एन से लेकर एल तक, क्लियर है, एन से लेकर एल तक की संख्याओं का vargo ka yog यहाँ पे है, ठीक है ना, एन से लेकर एल तक। तो यहाँ पर इस सभी संख्याओं का योग ज्ञात करना, ऑप्शन आपको दिया है एसएससी है ना, टीयर सेकेंड का, स्तर सेकेंड का आपका क्वेश्चन है। ओके तो सेम करना आपको, एक से लेकर इक्कीस तक लिखिए, करना क्या है सेम, एक से एक लेकर इक्कीस तक को लिखिए, एक से इक्कीस तक को लिखिए, कैसे, तो इस प्रकार देखिए एक से इक्कीस तक लिखिए, सब में घन का रहेगा तो भी एक से लिखिए एल तक, यानी एक से लेकर एल तक लिख दीजिए। बाकी जो पूछ रहा है ना, अगर पूछ रहा है ग्यारह से, तो ग्यारह से पीछे जाइए, तो ग्यारह से पीछे क्या होगा, दस होगा ना, यहाँ पर दस हम लोग लिखे हैं दस, तो दस होगा, और दस एक से लेकर दस तक की संख्याओं घटा दीजिए सिंपल, ठीक है ना। तो कैसे, तो एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, चार का, पाँच का, वैसे ही डैश डैश इक्कीस तक का वर्ग हमने लिख दिया। घटाया है कहाँ से, तो एक का वर्ग प्लस दो का वर्ग डैश डैश दस का वर्ग में घटा दिया है, ठीक है। अब यहाँ तक तो आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है ना। अब सेम आगे भी तो समझ में आ रहा है ना कि क्या है, वर्ग है ना, तो वर्ग इक्कीस लिखेंगे, है ना, कैसे, तो यहाँ पर लिखिए इक्कीस, यहाँ पर देखिए सभी को हमने एक ही बार दिखा दिया, क्योंकि आप यहाँ से तो कैलकुलेशन सिर्फ करना, आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। देखिए इक्कीस बाईस तिरालीस, क्यों कि इक्कीस है लास्ट वाली संख्या, इक्कीस है लास्ट वाली संख्या, इक्कीस में एक जोड़िए बाईस हो गया है ना, लास्ट वाली संख्या में एक जोड़ना है अगले गुणा में, फिर आगे आप गुणा करना है तो दोनों संख्याओं को जोड़िए, इक्कीस और बाईस को जोड़िए, अगला क्या हो जाएगा तिरालीस हो जाएगा, इक्कीस और बाईस को जोड़िए तिरालीस हो गया, छः से भाग करना आपको, ठीक है ना, इक्कीस बाईस को जोड़िए तिरालीस हो गया, तो तिरालीस में क्या करना है, ये पूरे में छः से भाग करिए। उसी प्रकार ये है कि लास्ट वाली संख्या क्या है, तो लास्ट वाली संख्या यहाँ पर दस है और दस में एक जोड़िए ग्यारह हुआ, और दस और ग्यारह को जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा इक्कीस हो जाएगा, छः से भाग कर दीजिए सिंपल। अभी आपका तो कैलकुलेशन करना है आपको, आप कैलकुलेशन आप कर सकते हैं, वैसे कैलकुलेशन करके हमने दिखा दिया है। और यहाँ पर क्या होगा कि कटा सकते हैं आप ना कि दो गुणे तीन, यहाँ पर दो गुणे तीन हमने क्यों लिखा कि दो तीन छः होता है, दो से कटाइए इसको तो क्या होगा ग्यारह दूना के बाईस, तीन से कटाइए तो सत्तली के इक्कीस, उसी प्रकार छः से कटाइए तो दो तीन छः होगा, तो दो से कटाइए इसको तो क्या होगा दो पाँचे दस होगा, आगे कटाइए तीन से तो सत्तली के इक्कीस होगा, ठीक है ना। तो पहला क्या होगा कि सात गुणे ग्यारह गुणे तिरालीस, सात गुणे ग्यारह गुणे तिरालीस। अब अगला क्या होगा पाँच गुणे ग्यारह गुणे सात, माइनस बीच में आपका। अब इसको गुणा करके आप घटा दीजिए, आंसर हो गया। कैसे, तो इसका क्या गुणा करने पर होगा तैंतीस ग्यारह है ना, तैंतीस सौ ग्यारह, और इसका होगा तीन सौ पचासी, आंसर होगा उनतीस सौ आपका छब्बीस, उनतीस सौ छब्बीस इसका राइट आंसर होगा, उनतीस सौ छब्बीस इसका क्या होगा राइट आंसर होगा। चलिए तो ये हमारा प्रश्न आपका यहीं पर समाप्त होता है और हम आपसे विदा लेते हैं, मिलेंगे एक नेक्स्ट नेक्स्ट अगले वीडियो में। और अगला वीडियो हम लोग का क्या होगा कि सम और विषम संख्याओं के vargo ka yog, सम और विषम संख्याओं के vargo के yog पर अगला नेक्स्ट टॉपिक होगा और उस पर भी दमदार ट्रिक के साथ हमने वीडियो बनाएंगे हम। और आपको उस वीडियो का नोटिफिकेशन पहले पाने के लिए इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो तो अच्छा लगा ही है, इस वीडियो को लाइक भी करिएगा, ठीक है। तो चलिए जय हिंद दोस्तों, हंसते रहिए।